लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें करें चरतो एक रधार करें फड़स्ट विए प्रिएखर बालब अपड़र बालब आई करें लिए बालब आएकन को प्रें आएकन को लिएम्रा चनल्डरा चनल्डर चनल्स को सम्ट्स ते से कर यंज़ ही तूही जैंटीर कम झाया। मेरता के सभी वासियों को नमशकार राम राम सलाम मेरा नाम मुक्तियार सिंग है ना सिख ना इसाई ना हिंदू ना मुसल्मान सिर्फ इंसान बात यही कहुँगा कि इतना अच्छा इंसान भी नहीं के भगवान इतना भुरा भी नहीं के शेटाँ और मानने नहीं आया हो तो हमें मिलेगा हि देए हिम् mash कुण कुण दो गानदी जी की बात तो सबी को याद है है जरण क्यो कहा हमें भी सुनाओ बरामाद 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 हो राहा है ना तो बोलो मअचमाजी का सपना था मअचमाजमाजी का सपना था अज का बाशन यही समाप था थाने चलो, गिरफ़तार करने आए किस बात के लिए? गुनाहों के लिज बड़ी लंबी है, हावालात में काफी टाइम मेलेगा बता देंगे आराम से सवकारी काम है, जा कर आ रहे हैं बुक्तार तीम! करन सिंग, करन सिंग, करन सिंग, दिनानाद बोर रहा हूं, तेरे आदमी ने मुक्तियार को पकड़ लिया है, कर नहीं तहा, कब तक बचाओ की तीमानाद जी अरे बात सुन मेरी, हलो, इसी भी हालत में चुनाओ जीतना है, अरे दियाल साव आप कैसे हैं, अ एक दम बढ़िय करन सिंग, करन सिंग को फोन करता हूं, मैं कमिशनर को फोन करता हूं, कुछ करियार, एस्पी साहब का फोन है, कौन इस्पी, मेरो फोन क्यों ही उठा रहा हूं, है, और मुक्तियार सिंगो क्यों रश्किया, ये, ये तो मुझरिम है सर, अनोखी देवी का कतल किया, क्या बखवाया सर, अनोखी देवी जिंदा है, चलो चोड़ो से, अरे सर, जान जोकिम से मुझरिम को पकड़ते हैं हम, और हर बार छुडाने आ जाते हो आप, क्योंकि वो आपका दोस्त है यहीं पर वर्दी उतरवा कर घर देचू एक दिन आएगा सर, हम अपनी वर्दी खुद उतरवाएंगे या फिर आपकी वर्दी उतरवाएंगे मुक्तियार सिंग को छोड़ दिया? क्यों? कोई तरह से आपको सिंग साब वो अनोकी देवी का मुर्णर है क्या सबूत तुमारे पस? सबूत के बेसिस पर ही तो निर्भै और निश्चय ने मुक्तार सिंग को गरिफतार किया था? मरवादिया दोनों को ताली बात तुमें आक है मुक्तियार सिंग जैसे निता को पकड़ने की गल्ती की नतिज़ा क्या हुआ? लाइन में ट्रांस्वर हो गया तोनों का हर दिन किसी न किसी का दुख्रा लेकरा जाती हो किसी दिन दूसरों का दुख्रा सल्टाते, सल्टाते, खुदी सलट जाओ छोटी सी मशीन है, टक कसे बंद हो जाएगी समालो भाई मशीन तो सभी की बंद होनी आए किसी ना किसी दिन फर्क सिर्फ इतना है कि हम जैसों के मरने पे हजारों सैक्डों लोग गंधा देने आएंगे और आप जैसे बिकाउट पुलिस वाले की अर्थी उठाने के लिए चार लोग भाड़े पे बुलाने पड़ेंगे खामोश रहने का क्या लोग है वो बताओ सौधा करवा देता हूं दीन अना से कहके जादा से जादा पैसे दिलवा देता हूं आधा तुमारा आधा मीरा अफसर कहूं अब कहूं या दलाल पुलिस की कुरसी पे बैठ के पुलिस की वर्दी पहन के एक इमानदार अदमी को बहिमानी का रास्ता दिखा रहे हो इन सब बातों का मुझ पर कोई असर नहीं पड़ने वाला मेरे अंदर इतना पावर है कि तुझे किसी भी गुना में अंदर कर सकता हूं तो बलाईए हवलदार को आगरा के पागल खाने में एक कमरा खाली हुआ है कहें तो आपके लिए बुक करा दूँ जब तक अनोकी देवी के केस का परदा फाश नहीं होता ना मैं खुद चैन से बैठूँगा ना आप जैसें को चैन से बैठने दूँगा दोस्तों कोई बहादूर इंस्पेक्टर अपनी जान पर खेल के मुख्तियार सिंग जैसे मुझरिम को गिरिफतार करता है तो एस्पी सहाब उसे चुड़ा देते हैं अगर एस्पी बखरता है तो राज नेताओं के कहने पर कमिश्टर सहाब का फोन आ जाता है ये है हमारा सिस्टम चुपचाप अत्याचार सहने की आदत सी पढ़ गई है हमें हम सब को मिलकर अपनी आवाज खुलंद करनी होगी अपने अंदर चुपे हुए बारूद को चिंगारी दिखानी होगी मोफी देवी के केस की गुत्थी अगर सुलजानी है अगर आप लोग सहमत है तो मेरा ये कहना है कि इस केस को सी बी आए के सुपूर्ट कर दिया जाए क्यूंकि दुनिया में कोई ऐसा गुना नहीं है जिसका पर्दा फाशना हो सके अगर सरकार चाहे तो माननीय मुख्यमंत्री तक अगर मेरी आवाज पहुँच रही है तो मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि अनोखी देवी आप की बेटी है दस दिन से मुख्यमंत्री की बेटी अनोखी देवी लापता है और मुख्यमंत्री खामोश मैं अपनी बात पे कायम हूँ और फिर दोराता हूँ CM की बेटी का बनातकार और CM खमोश है आपको इस तरह से सरे आम पब्लिक में मेरा नाम अनोखी देवी के साथ नहीं उच्छालना चाहिए मैं आपका नाम उच्छालने ही रहा हूँ, CM साथ मैं आपकी ही कही वी बात दोहरा रहा हूँ पांच साल पहले जब आप अपोजिशन के लीडर थे और भोमली देवी के बनातकार से शोर खुल मचा था असेम्बली में तब आपको याद है आपने CM साथ से क्या कहा था CM की बेटी का बनातकार और CM खमोश है आपने कहा था इस प्रदेश की हर बेटी मुख्यमंतरी की बेटी है और आपके होते हुए इस मामले की गुथी सुलज नहीं पा रही है बड़े अफसोस की बात है जनता की राय है CM साथ के इस मामले को CBI के सुपुर्द किया जाए मैं इस बात से सहमत हूँ कि प्रदेश की हर बेटी मुख्यमंतरी की बेटी होती है लेकिन इस बात से कता ही सहमत नहीं हूँ कि हमारी पुलिस ना का रहा है फिर भी अगर आप सब लोग चाहते हैं कि ये केस CBI को सुपा जाए तो मुझे को इतराज नहीं मैं असंबली में इस बात की चर्चा करता हूँ शुक्या सीम घबराया हुआ है उसे पता लग चुका है कि पार्टी के सारे बड़े में था हमारे साथ अरो चोड़ जाए पूरे जोश के साथ राजे रिंदर सिंग राठोड कर देंगे सीम अपने आप हार जाएगा जब हारी जाएगा तो सीम के खार बनेगा राजस्तान की राजनीती में अनोखी देवी को लेकर खलबली मची हुई है मुख्यमंत्री ने कैबिनेट की मीटिंग में फैसला लिया है कि अनोखी देवी के केस को सीवी आई के सुपूर्द कर दिया जाए सीवी आई ऑफिसर सत्यप्रकाश मिश्रा इस केस की तहकीकात करेंगे ये सीम की साजेश है उसने जान बूझ कर ये केस सीवी आई को सौंपाए लेडिया के तरब से मिश्रा साहब आपका स्वागत है जो काम पुलिस अब तक नहीं कर पाई आपको लगता है कि आप कर पाएंगे अनो की देवी को ढूण पाएंगे आप देखिए इस किसम के केस के लिए पुलिस की ज़रूरत बहुत ज़रूरी है सुनाय साहब आप साथ दिन में रिटायर हो रहे हैं तो क्या साथ दिन में इस केस को सुलजा पाएंगे इंसान कुछ करना चाहे तो साथ दिन तो क्या साथ सेकंड सकाफी होते है लेकिन मेरी आप मिडियावलों से विननत्य है कि आप इस केस को बढ़ा चढ़ा कर बरेकिं न्यूस बना कर पेष्णा करें किसकी वजय से केस बंते बंते बिगन सकता है. थांक यू. थांक यू. सर, सर! में आयक कमिन सर. हाई हाई हाई, स्पी क करन सिंग जी. बेटी जी. थांक यू सर. आप यी जनम कुंदी देख रहा था. कैसी लगें सर? पिछले कुछ महिनों से आपके ओपर राहु की महाधाशा लगी है। यह रही फायल. रख दीजी. अनुखी देवी की केस की. Sir. कैसी अरती अनुखी देवी? बड़ी बचलन टाइप की अरती, sir. अपने लटकों जटकों से लोगों को फसाने में माहरती, sir. यह राजनेता कौन है? जी. शर्म आरही होगी आपको बताने में. नहीं तो? नहीं, आरही होगी. चलि मैं बता देता हम. आपके दोस्त, देनानात. अगर यह फायल सरकारी रिकॉर्ड नहीं होती, तो मैंने कब कैसे फाड कर रद्डी की टोकली में फैंक दिया होता. यह फायल आप जैसे करप्र आफिसर का केरेक्टर सेंटिफिकेट है. नो, sir. नहीं, आप मुझे बेवकूफ समझते हैं. नहीं. आपने मुझे फायल गाइड करने के लिए नहीं. आप मुझे पर इल्जाम लगा रहा है, sir? इल्जाम नहीं लगा रहा हूँ. चार्ज लगा रहा हूँ. दो फुलिस आफिसर ने अपनी जान पर खेलकर मुक्तियार मोजरिम को पकड़ा है. आपने क्या किया? बिना कोई फायार दच किये, बिना कोई केस दच किये, अपनी मुक्तियार को छोड़वा दिया? नो, sir. मुक्तियार एकदम शरीफ है. यह, sir. शरीफ तो आप भी लग रहे हैं. आप जा सकते हैं. एक मिनट, बैठिये. जी, sir. अगली बार मैं आपको बुलाऊंगा? जी. यह इसमें मुदद करने के लिए नहीं. इन्वेस्टिगेट करने के लिए. अब आप जा सकते हैं. यह, sir. में आप मिन, sir? आईए. तैंक्यू. मिजरा साब, आईए. बैठिये. अनोखी देवी का मैठर, बड़ी समझदारी के साथ हैंडल करना होगा आपको. बहुत राजनीती गुश गई इस मामले में. लेकिन मुझे पूरा बरोसा है, कि आप इस गुथी को जल सुलजा देंगें. कोशिश करूँगा, sir. अगर आपने इस बात का फैसला किया है, कि इस केस का परदाफाश होना चाहिए, तो जरूर होगा. बस मुझे वो इंस्पेक्टर निर्भय और निष्चे चाहिए, जो इस केस की रग-रग से वाकिफ हैं. Unfortunately, S.P. Karan Singh ने उनका तबादला पुलिस लाइं में करा दिया है. अगर आप S.P. Karan Singh का तबादला पुलिस लाइं में करवा दिया और उन दोनों को मेरे साथ भेज़ दें, it will help. आप जैसा चाहेंगे, वैसा ही होगा. Thank you, sir. Sir. आप आप जाएं में लगाते है, S.P. सब ख़द लाइं में लगा है. आईये, आईये, दिननाची. आपने S.P. Karan Singh का तबादला करवा दिया. ये जानते हुए भी, कि वो हमारा खास आद्मी है. आप जानते हैं? C.B.I. के अफसर मेश्रा के पास, करण से के खिलाफ कितने जबूत है? मेरी आपको एक सलाह है, कि कुछ दिनों के लिए खामोश रहिए. इसी में आपकी बहाई है. C.M. साहब आप जानते हो, जिस कुरसी पर आप बैठे हो, उसका एक पाया मैं भी हूँ. और तीन पाय की कुरसी लगनी हो जाती है. इलेक्शन तो अभी दूर है, आज माकर देखना है, तो अभी देख लो. मुझे आप कुरसी का रोब न दे, मैं आपकी बुजर्गी का लिहास करता हूँ. अगर मुझे C.M. की कुरसी पर बैठने की आदत है, तो अपोजिशन में बैठने का एक्सपरियस भी है. तो ठीक है फिर. अपोजिशन में बैठने की तैयारी कीजिए. कर रही है. Thank you, sir. हमारा सवबाग है कि आपके साथ काम करके हमें कुछ है. सीखने का मौका मिलेगा. तुम लोग यहां अपनी काबलियत की वज़े से हो. Thanks anyway. यह मैं आखबार पढ़ रहा था. यह… मनोज सिंग कौन है? Sir, अनोखी देवी के केस के बारे वे, पुली से भी ज्यादा मनोज सिंग जानता है. Sir, actually, मनोज सिंग की वजए से ही सरकार को मजबूर होके, यह केस सी बी आई को सौपने पड़ा. तुम लोग मिले हो इस से? जी, sir. जी. शमशेर सिंग के बेटे हैं आप दोनों? जी, sir. आपके पिता को बहुत अची तरा जानता थाना है. जी. उन्ही की तरा मशूर है आपकी बहादूरी के खिससे? अनोखी देवी का केस आप दोनों ही समाल रहे हैं, उस इस सिलसिले में आपके आँ हैं. Sir, आपकी थोड़ी सी मदद मिल जाए तो, हम लोग मनजल तक पहुच जाएंगे, sir. एक चीज मैं आपको सुनाना चाहता हूँ. यह सुनिये. हेलो, आनोखी बोल रही हूँ. लगता है मुक्तियार मुझे चांद से मार देगा. अगर मुझे कुछ हो जाए तो, वसे कुछ जाहे करना. यह तो अनोखी देवी के आवाज है. आप सुनो. तो उसारी बात सामने आ लेगी. सर, हमने मुक्तियार सिंग को गिरफतार तो कर लिया था. लेकिन एसपी करन सिंग ने निताओं के कहने पर बिना रिपोर्ट फाइल किया छोड़ दिया उसे. आज के बाद कोई रुकावट नहीं आएगी तुम दोनों के रास्ते में. दीनानाथ जेल से नहीं डरता. जेल में आदमी जाते हैं, बेड़बकरियं थोड़ी जाती हैं. जिस दिन मुझे जेल बिजवाएगा ना, उस दिन पूरे परदेश की हर जेल छोटी पड़ जाएगी. बचास लाख लोग है मेरे पीछे, जेल बिजवाएगा. Sir, जिस नंबर के बारे में आप पूछ रहे थे यह रहा, बनाराम का नंबर है यह. ठीके तुम जा. MON мह feast. CHDIK Shout Machine Manyokom 총द मेरे जुद मारे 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 कि यह जैल कि सभड और के मारे मारामी का है No Mercury? IRec! No Mercury! Thorne, मैरे मारे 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 मेरे जौराप। मच्चलों कमारनी की आदत नहीं हमारे. हमेशा शेरों का शिकार किया है हमारी आद रना खराब कर बता दे, सीडी कहा है मनने नहीं मालो, सीडी नहीं है मारे पास नहीं मालो नहीं मालो तो किसको मालो अनोगी देवी के पास अनोगी देवी के पास चोड़े जी भाइसाब पहुचा दे से अनोकी तीवी के पास. चल, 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 आणावस. थारे को सीट ची? आओ मारे साथ. चल, आजयाप, चल, चल. अजये रोखलो भाया, रोखलो, रोखलो भाया, बहुत तेजा रही है. अरे, कौन आरी है? अरे, बड़ी तेज आरे ये, नहीं तो गाड़ी में ही हो जाएगी. तो आणावस. तो आणावस. जा कर क्या. चल, उतर. जा मूत ले, वाँ. हाँ. जल्ली आना रहे. हाँ. बाई-जी, वह भाग जो. वह बनाराम. बनाराम? वह बनाराम रूस. बनाराम रूस. बाग ज़ी, वह भाग ज़ुक्त. बाग जय लगता था ज़ुक्त. नमस्कार जी. नमस्कार. बनाराम का घर यही है? जी हाँ, यही है. थाज वह बनाराम गर पर? जी नहीं है. पिछले कई दिनोंसे भ़या घर पर नहीं आये. अच्छा, कुछ नहीं कुछ पैसे उधार लिया थे उनसे वापस करने थे, कोई बातने बाद में आ जाओंगा जी जी आप यहीं रुकिए मैं अभी अंदर देखकर आती हूं बाई, भाई! काई हुई राणू? थान्ने कोई बाए पिषा देऊनाई है थारे को कितनी बार बोला कोई भी मारे बारे पूछ तो बोल और में घर पे नहीं हूं ग्रणले को पीशा कोके पैशा के पैशा के भाड में तू बहुले में पिछ दुर्वाजी चला तू चार भाई थू तू तू चुन तू तब कर दो बादिए अब अब लेन आयों आपको आप इतने इतने बड़े अप्सर फोन कर देते में अपको यहाने क्या जरूवती अच्छा फुदी चले आते हैं हैं है अब है अर्म को कहा चुपाया है जिंदा है अ मार दिया क्या कह रहें हो कुम? वही कह रहा हूँ जो तुमें सुनाई दे रहा है कहां चुपाए अनोकी को? हुकम अनोकी देवी को ढूड़ के मारो हाल बेहाल हो गया है मैं उसकी आद मरो रो के मारी आखों की रोसनी चली गए मनने आधा सीसी हो गए हुकम आप हमारी अनोकी देवी को ढूड़ के निकालो वरना यही सर पटक पटक के अपनी जान दे दूँगो जान तुम अपनी खुद लोगे या हम लेंगे इसका फैसला हम बाद में करेंगे यह तुम्हारा ही दिमाग था जिसने काउं की गलियों में और बाज़ारों में नाचीने वाली अनोकी को पावर की कॉरिड़ोर में लाकर खड़ा कर दिया था वह इतनी पावर्फुल हो गई कि उसके गायब होते ही राजदानी से लेकर हल्दी घाटी तक एक हाहा कार मच गई इसलिए तुम्हे जो पता है वो सच्छर बता दो और नथ सच्छ उपाने के चुर्म में मुझे तुम पर एक सरकारी गोली खर्च करनी पड़ेगी तुमेसे लास्टाम किसने मा नाया थाल एख चल तुम मर्ड़े हो ज़लो सच्क香 एण होप मारत घ्र कुम मार तो सारा घंज़ठी खतम कर दो इधर जाता हूं तुपैं उधर जाता हो तुपैं अधर एख यहाआता एट तो जितना मालूम है उतना सर को बता दे, चल, आजा बाजा, चल, बता दे सर, हाँ, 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 हुकम, आनो की देवी को मैं। कहीं चक्कू चला, कहीं गोली चले, कहीं बिगड़े लानों के टोली चले, कहीं चक्कू चला, कहीं खोली चले, कल बिगड़े लानों के टोली चले, किया मैं बताओ, किस जान बची है, आई आई जान बची है, मेरे खाग रखे, मेरे घाग रखे, मेरे घाग रखे, मेरे घागरे के लिए घम आसान मची है घागरा तेरा घागरा तेरा लागरा तेरा घागरा चल हट आशिक दीवाने कैसे कैसे तूने है खागरे में पासे आखों से तूने पीला दी अर्णा रह जाते हम तो प्यासे घागरा तेरा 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 तेरा घागरा तेरा तेरा घागरा त क्या मैं बताओं कैसे जान बची है मेरे घागरे के लिए घमासान मची है तेरे घागरे के लिए घमासान मची है लिपते रहेंगे तेरे तन से तु हम को घागरा बना ले चाहेंगे तुझ को पूरे मन से अगिया के बीच में शुपा ले घागरा तेरे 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 घागरा अपी है बेहसाब तरी नियत है खराब आएगा ना तेरे हाथ मेरा घागरा यू ना आगे बीचे दोल है ये घागरा अनमोर मानेगा ना तेरी पात मेरा घागरा क्या मैं बताओं कैस जानवची है क्या मैं बताओं कैस जानवची है मेरे घागरे के लिए घमासान मची है मेरे घागरे के लिए घमासान मची है गुर्ननोर गुर्ननानमार दोस्त एक अजबुत विचार आया है मने अगर अनोखी देवी हमारे साथ मिल जाए तो गुर्न उसका गागरा कंसान मचा देखा गागरा या गागरा वाली समयदार वही रिखो सचवत्या है तो आमारा आगया उस पर तेरे तु जानता है न उसको थे तेरे को तो कर में मालुम इस अले बएया हम बहुत है मौला भी पता है नाम कुल, गोत्र, जन-कूंडली सब प्रस्ना आतर्ना क है वानी जाएंगे अरे यार, हम क्लब्स रुगा के पुजा रहें हैं भै बंदगरो वयार्य भाषन, क्ला रुगा कार के पुजारहें, लाल बथ्ति लगी है गाली पे, लगी है? अ लगी है लालबत्ती जब पॉपोँ करते हुआ अनोकी देवी के महले में जाएगी, नंगाम हो जाएगा, खड़े-खड़े बदनाम हो जाओगे प्रदेश में, इलेक्शन है, अरे लालबत्ती पे कबड़ा वान देगा है यार, राज के देरे में, काउन देखता है, दीनों के नात, एक बात सुन लो, नंगा आदमी, और ठकी हुई लालबत्ती, इनकी इद्जत नहीं होती, देंजट में मत पड़िये, मौत का कुऊ आया नोकी देवी, मुझे गिरना है कुए में, पाड की छोटी से गर के बच सकते हैं आप, लेकिन गागरे की चपेट में आके बचना मु कल, गड़ी कम अगा, बनाराम, आओ बनाराम, आओ, अच्छा, अरो बैठो इधर, इधर बैठो इधर, इधर बैठो, पर इधर अधर, हुखम दरवार, अच्छा, तो आप है अनोकी देवी के अंगरक्षक, हुखम, बई क्या नगीना तराशा है तुमने, हमारी यह हस कर है, आदत, यह किसी के चोथे पिप जाए ना, तो यह हसते हुए रोय, कम गड़ी कम अगुखम, साहब ने कल कारिक्रम देखा, जानते हुखम, जानते हुखम, जी, जी, कली तु मिले थे प्रोग्राम में, तीना नाजी जैसे लोग, प्रदेश, अध्यक्ष, पार होश हो के अस्पताल जावे है, मैडम की खातिर, सही कह रहा है, मर जाओ गए, अरे तो जीना किसको है, मरना तो है, खाया पीगे मरो, हुखम, अनोखी देवी को लेया, जी, हुखम, आज आएगी, आज आएगी, कलेमेली बनेगी, परसो मिनिस्टर बनेगी, और सेकेटरी अरे, बगेर लगाम की घोड़ी है, किसी के काबू में नाने बाली, सर जी, अरे, तो हमने भी देशी की खाया है, पूरे शरीर में समागया है, अरे, गड़ी खंबा हुजूर मैं जाओं, अरे, सोनो भई, सेक्टरी, जी, हुखम, इसको डबा देदो मिठाईगा, चोटा अरे, अर्वाण को प्युखम, हुखम, अर्वी चोटा धेड़े, और प्रश भई में बाढा, बाद में बाद में और परसो, और बाद में अनो की देवी पर बहुत हुखम, जी, लाएगा नारे, नुखम जी, जी, क्यू बकवाश कारा है, मैं कोनी मिलूूंूर मिलूू स थारे ठुमकों से तो बाबड़ो हो गवे दीनानाच जी, फ्यूज बलम में रोशनी डाल दी तन्य, अच्छो बड़ो नेता मजणू बढ़के गोह मेर हो है, अगर राजनीती में एंट्री करनी है, तो आप पहली सीरी, इसे पकड़के तु इतनी बुढंदी तक पहुंच स दुनिया की सारी चीजें तन्य छोटी-छोटी लाग है, यह बड़ी गाड़ी, पूरे पबलिक लोग, बड़े-बड़े लोग थारे देखने के लिए जो सर उठे, तो माथे की बड़ी-बड़ी जटवाली पगणिया थारे कदमों गिर जाए, क्या बूलती है, अरे राम कि निकिसी के कोई कोई पढ़ता है और यह देख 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 लेटें के इनको भी आदत हो गई है, आदत क्या खून में गूल गई है, आप तो घर जाबे तो पहले लुगाई के भी पढ़े है क्यों से याणा हूआ हूआ, साब ने मैडम के लिए नई गाड़ी बेजी है, और यह कहा है कि मैडम को इसी गाड़ी में बिठा कर लाना. क्या, क्या? लो, बात कर लो. अलो, कर लो, बात. जैराम जी की नेताजी. जैराम जी. नेताजी ये गाड़ी, ये सारी तोफे, मेरी आदत कोनी तोफे लेन की. अरे मैडम, ये तो छोटी सी शुरुवात है. मैं, मैं नहीं ले सकती जी. आप हमें अपना ही समझो. आप यह बैट के बात्चीत करते हैं, आप तो बस गाड़ी में बिराजमान हो जाओ, और पहुंझ जाओ. अच्छा खासा पन्यान पहन के लेटा हुआ था. तुमने तो सजा के बटाजी आज़र, आदा गंटा हो गया, कब आएगी बो? दिनो के ना, दिनाना. घरी कमबादे, आई, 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 आज़गे. दिनानाथजी, नुश्काथ. जयरामजी की. बढ़ादे, बदा रिए. कैसी आप? ठीको. अजभूत, छो था, क्या भीड थी? हम लोग पोस्टर लगा लगा के, नारे लगा लगा के, परिशान हो जाते हैं, तब भी इतनी भीड नहीं जुटा पाते हैं. और भीड, कैसी भीड? व्याकुल हो रहे थे सब. कुछ लोग तो मूर्चित हो बे. आप जैसी शक्सियत अगर विधान सभा में हो, मैं कहता हूँ, एक MLA भी एपसंड नहीं होगा. चाहे बारिश हो, चाहे बिमार हो, कुछ हो. विधान सभा का सेशन नहीं छोड़े जो. नमस्कार दिनानाट जी. मैं बहुत ही महतुपुन बात कर रहा था, लेकिन कोई बात में कर लेंगे, आई बैठीए. धन्यवाद. कैसे हैं ठीक हूँ? जानते हैं नहीं आप? आप तो मशूर नर्तकी हैं. नर्तकी तो खैर नहीं, कलाकार हैं. लेकिन देखिए, गुपता जी जैसे. बस? इन हाथों से. छोड़िये, गुपता जी, उधर देखिए. प्रभू ने क्या प्रेम से बनाया इनको. एक हफ्ता लगा दिया होगा बनाने में. और हमको आदे गंटे में बना के फेग दिया. देखिए, नाक. उपर से ठेज कर दिये. इन से करवाईगे. बर दिनानाथ जी? पब्लिक बुलाने की जरूरत नहीं. नाम अनौंस कीजिए, अनोखी देवी जी स्कूल का उदगाटन करेंगी. मा, बच्चे, दादा, दादी, सब हाजर हो जाएंगे. इतना बड़ा काम में… यह बड़ा काम नहीं है, बिल्कुल बड़ा काम नहीं है तो. आपको जाना है, फीता काटना है, लक्षमी जी का लिफाफा लेना है. बस, बनाराम, तैयारी करें. अच्छा, दिनानाथ जी, ठीक है जी, मैं चलते है. नोश्कार. बाकी वो लिफाफे का इंतजान आप कर दीजिएगा. ठीक है, जी. जैराम जी के जवानों से प्याद और बुजर्गों से आशरवाद. आपसे आशरवाद चाहियानों कि देने. तुझसे चाहिये. तु भाई बना पिरता है ना उसका. सुन, सुन उसको. भाईो और बहनों, आशुओं से कह दो. आशुओं से कह दो. अब आखों से बहना छोड़ दे. इन लबों से कह दो. अब खामोश रहना छोड़ दे. अपनी चिंगारी की लौग को जलाओ दोस्तों. अपनी चिंगारी की लौग को जलाओ दोस्तों. दिल में जो बारूद है उसे जलाओ दोस्तों. आपका भविश्य खत्रे में पड़ गया. सारे नारे अनोखी देवी के लिए लग रहे हैं. अरे यह तो बड़ी अच्छी बात है ना. जितनी अनोखी देवी बड़ी बनेंगी, उतना हमारा कद बढ़ेगा. भाई और बेहनों, आज मुझसे स्कूल का उद्घाटन दीनानाज जी ने करवाया है. मैं इनकी बहुत शुक्र गुजार हूं. दीनानाज जी तो खुद एक बहुत बड़े नेता हैं. वो खुद ही स्कूल का उद्घाटन कर सकते थे. पर नजाने क्यों उन्होंने इस मामूली सी कलाकार को इज़त बक्षी है. मैं दीनानाज जी का दिल से स्वागत करती हूं. दीनाज जी नहीं जी नहीं जी नहीं जी जानते ही हैं, कि दोस्तों, आप सब ये जानते ही हैं, कि अनोखी देवी आपके दिलों में च्छाई हुई हैं, लेकिन आज इन्होंने राजनीती में आने का फैसरा किया है, और ये हमारी पार्टी में चार चांद दगाएंगी. मैंनका तहे दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं. कि अनोखी देवानी थी और मुझे तु डल लग रहा था कि कहीं दीनाना तेरी बाबाई देखके खुदी डर जाय और बोले, मैडम जी, तुम्हारा राजनीती में आना ठीक नहीं है. शैतान का नाम जी, शैताना जी. गड़ी कम्मा, उज्यूर, पतारो. कमानी, कमानी. आरे वा, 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 वा. नोखी जी, आई आपका भाशन सुनकर वो बोलते थे, बाईों और बहनों जनता में सन्नाठा हूं. लोग मंत्र मुग्द होकर सुनते थे. आपने आज जो भाशन दिया है, मज़ा आगया, मज़ा आगया. मान गया है, नोखी देवीजी, आपको मान गया है. गाड़ी गेर में आगई. आपके रोम रोम में करिश्मा है. मैं चाहता हूं कि आप ये किराय के कमरे को छोड़के, आलीशान बंगले में शिफ्ट हो जाईये. मैं करवाँगा. मैं आपको दुनिया की सबसे ज़्यादा ताकत और अरत बनाना चाहता हूं. मैं आपको MLA बनाऊंगा. मैं आपको मनिस्टर बनाऊंगा. मैं आपको लालबत्ती वाली गाड़ी दूँगा. आगे पीछे आपकी अंग्रक्षक होंगे. अठ्यारों से लैफ. जब आप अपने दफ्तर से निवास स्थान की तरफ जाएंगी, तो सबसे आगे पुलिस की साइरन वाली गाड़ी, पीछे आपकी गाड़ी, उसके पीछे पुलिस की गाड़ियां, और जब तक आप अपने घर में प्रवेश नहीं करती, पूरा शैट ठप! ट्रफिक जप! नाव पड़ी मूब! थाने यकीन में राजनीती में कामियाब हो जाओंगी, भई आपके पीछे दीनानाद है ना, वो दीनानाद नहीं, ये दीनानाद! करें वो आपके वो जबू करें ये वो आपके वो दीनानाद राजनाद आपके वो आपके वो एंगी! सबस्सक्ति हमां नहीं तो! कैसा लगा बंग्रा कैसा लगा पसंदिया चल दूसरा खुलवा देता हूं क्या यह क्या गूर है इतना बड़ा गार अरे वही बड़े लोगी बड़ी पसंद मैं चाहता हूं तू महारानी की तरह रहे जितना तू कुछ रहेगी तो अतना मुझे कुछ रखेगी है ना क्या बला राम जी गड़ी खंबा उजू नया जूता मिल जाए तो पुराना जूता फेग देते हैं समझें चाहे कितना भी महंगा हो मैं सोचा हूं जितनी पावर द्याल के पास तै वो सारी पावर तुने ट अच्छे नेता में होते हैं मेर्ता की सीड़ से तुम्हें मैले के लिए खड़ा कर दूँ तेरा अपना हिलाका है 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 चल पर शुरू अश्वार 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 इंटर रख पैर करो नेता जी मारे पहगा पर किसीने नेल पॉलिश लगा उता तुमको देख लिया अच्छा अब हम आप से तुम हो गए प्यार में एसा ही होता है नेता जी अच्छा प्रदेश की प्लानिंग कर यह सीम साव इंतजार कर रहा है तिक्टों का डिसिजन लेना है इस सड़ को सब माताएं पहने प्रभावित हो कि असी लग रही है मेरी मारानी कोई मौका नहीं छोड़ते निता जी अबस अबस उपरा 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 बना लो पास हो गया नाइस बर डान ए सुरों शर्मा जी जी हुकुम एक हफते के अंदर अंदर पूरे शहर में यह ओडिंग लग जाने चाहिए बड़े बड़े लग जाएंगे इतने बड़े के मदरास और लगनोव दोनों को शर्मा जाए जी हुकुम तरह जी हाँ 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 एक प्राइवेट ही अर दयान बाबू गड़ी कमा जैराम जी पधार मालक जैराम जी कि और देनालाद से अंधरना की MLA की सीठ कांफरम करवानी चौधरी डाम प्राम निवास की मञच करोड रूपर देगा क्यों मज आक करो हो दिनानाट जी तो आपके भाइले हैं हाँ सब्सक्राइब कि लिए हाँ लेकिन एँगत की तारिक में दीनानाथ के लिए नेरी बा समुन्दर है हिम्मत करके कूच जाओ जितनी बार कूदोगे बाहर निकलोगे मोती हाथ में आएगा देखो अनो की ये राजनीती नोट शापने की मशीन है राम राम साथ अरे राम राम कहां चली जाती हो मेरी रानी फारी चरना में अरे चरनो में दो हम थारे हैं मत जायकर मन उदास हो जाता है मारा भी यही हाल है अरे मार डालोगी कार्ट खाऊंगी राम निवास जी पाच करोड रुपे लेगा है जै राम जी की जै राम जी की मुख्या जी कैसे हुआ बहुत खोश हो तुम्हारी तरक्की देख करके सब आपकी महरबानी से नहीं अनोखी मुझे अपने किये पेशर मिल्दी मने माफ कर दे, अनोखी मने माफ कर दे छोटे लोग के साथ बैठा देख करके, लोग क्या कहेंगा मुझे अगर मेरे से बात करनी है तो एक काम कर, वहाँ जागा बैठ उठ, वहाँ जागा बैठ चोटे लोग हैं, चोटे लोगा के पाव पड़ते किसी ने देख लिया दो थारी बहुत बदनामी होगी मंगला के लुगाई टिकट के लिए पांच लाख रुपया दे रही है थारे पास काई है देवा ने? जो कुछ आज तक बचा के रखा है, वो सब थारे हवाले कर दूगी इससे काम नहीं चलेगा, धन्दे का मामला है, पिस्सा कमाने का टेम आया है, टिकट तो मैं मंगला के लुगाई को इदूँगा ये तो पिस्सा कमाने का टाइम है, आप जाके अलैक्शन की तयारी करो और मैं खुद पब्लिक में आपके वास्ते वोट मांगने आऊँगी था कि बहुत महरबानी जो औरी की अउकात देया, चलने का लड़े सूट आईया थिकट लेड़े मोसी, मोसी, मंगला के आदमी तेरे घर पे ताला लगा कर चले गए ये सब क्यों हो रहा है, थारे आदमी क्यों मेरे घर ताला लगा कर आए चब भी चाहिए अपड़ी अकड में मार रही है तू जब चाहे माला माल हो सके, इतना बड़ा खजाना है थारे पास जो तू सोचे ना, वो कदे नी होवे तो ठीक है, मारा पचास हजार रुपे दे और चाभी ले जा धीरे धीरे चुका दूँगी अरे आज तक तो दिये नहीं, गाहँबालों को पता चलेगा, कि थारी मा घर से बेगर हो गई तो जो इजद बचा के रख्रकियत तुने, उसका या चाहँड डालेगी थार भी जवाब को नी गांदी जी किसी को भी सड़क पे ले आओ, किसी को महला में बिठा दो सौससो रुपे के लिए तरस्ती थी मैं आज करोड़ रुपे सामने पड़े है पापा अनोखी के घर गई थी पापा, पापा पता है, रातो रात बहुत बड़ी हो गई है बड़ा घर, बड़ी गाड़ी, नौकर चाकर, उसका तो रातो रात नक्षा ही बदल गया है इस बैग में क्या है? पांच करोड रुपे, अनोखी ने दिये हैं, हम पर विश्वास करती है ना पापा और पापा पता है, इलेक्शन लड़ी है वो वापस करोड़ी है वापस करोड़ी है मैं क्यों पापा? उसे फोन करो के आके ले जाए चोरी करके नहीं कमाये मैंने पैसे आप दौलतमंद परिवार से आपको पैसे की हैमियत मालूम नहीं मैंने गरीबी देखी है सौ सो रुपे के लिए अपनी मा को बच्पन में तरस्ते हुए देखा है मेरा बिचारा बाप बच्पन में गुजर गया मा की बिमारी के इलाज के लिए पैसे नहीं थी उसको मैंने तड़पते-तडपते मरते हुए देखा है आपके लिए सुर्फ एक आगज के नोट है पर मेरे लिए भगवान है भगवान लोगों के ताने सुन-सुनके आज अनोखी अनोखी से अनोखी देवी बनी है देनानाथ से कहकर मैंने एमेले की टिकट करवा दी पदले में मुझे पांच करोड मिल गए तो इसमें क्या बुरा किया? बड़ा अफसोस होता है सियासती टिकट काबलियत पर नहीं पैसे के बलबूते पर बाटे जा रहे है जब यह लोग जीत कर राजनीती चलाएंगे तो क्या होगा राज और क्या होगी नीती जब इन बगरमच्छों के चकर में मत पड़। जब इनोंने देश को नहीं छोड़ा तो तुझे क्या बख्षेंगे वापस कर देए पैसे मारो टिकेट का क्या हुआ मेरे टिकेट का क्या हुआ जोनाओ का टिकेट क्या रेवडी है बांट ते रहो तो आड़ जो या जब गरा था क्याने करेवडिय व मधनने के लात को मनिस्टर को मनिस्टर को चीफ मनिस्टर बनना को चीफ मनिस्टर को प्राइम commission Russ elles जिसको देखो खुज्ली हो रही है अनोंगे डिवीड के टिकेट का प्रचार पुरे मार्केट में होने लगा है मैं तो शुरू से खिलाफ हूं उस बात के दस बार समझाए अस दीनानाथ को इस अनोकी के चक्कर मैं मत पढ़, मत पढ़, लेकिन नहीं जिद्धी है साला मानता ही नहीं, जो बात दिमाग में कुज़ कई बस वो ही करेगा अरे कल रात को बोला मैंने कि जब विरोधियों ने लाखन चौधरी को टिकेट दिया है तो हमें मुकतार भैलवान को टिकेट देना चाहिए बस, लेकर नहीं लोग उपर से सोचते हैं, ये साला नीचे से सोचते हैं समझा दे उसे वरना नीचे से उड़ा देंगे हम समिलकर जुगना किये उठ गुना का गुनेगार बनाकर उसे सालाबों की पीछे रख देंगे पहले सामने वाली पार्टी को अपना कैंडिडेट तैकरने दो फिर हम अपने कैंडिडेट का नाम अनाउंस करेंगे अगर वो किसी भले आदमी को टिकेट देते हैं तो हम भी किसी शरीफ आदमी को टिकेट देंगे अगर वो किसी अपरादी को खड़ा करते हैं तो हम भी किसी अपरादी को खड़ा करेंगे हमारी पार्टी में अपरादियों की कमी नहीं है मेरता से लाखन चौधरी का नाम अनाउंस किया है उन लोगोंने हमें भी किसी बाहु वली को फिट करना पड़ेगा और मेरे विचार से मुक्तार मिया इसके लिए करेक्ट केंडिडेट है मेरता से अनोखी देवी चुनाओ लड़ेंगी उसको हमारा अशीरवाद है वही अरे अनोखी देवी से काम नहीं बनेगा लाकन चौधरी बहुत मजबूत कंडिडेट है मुक्तार मिया गुलाई है तो अनोखी देवी का कमजोर केंडिडेट है अरे जहाती है क्या बीड कठ्छा करती है और फिर हमारे पार्टी का इस बार शुर कितना है चाला गड़ेंगी जी जाएगा मुक्तार मन मना चुकाया अपना चुनाह लड़ने का अगर आपने टिकेट नहीं दिया तो फिरोधी पार्टी उसी टिकेट देगी मसल पावर है बड़ा वाल है सोच की देखा और रही अनोखी देवी के बाद तो कहीं हर से फिट करते ना उसको फिट करना ज़रूरी है न नहीं तो मुझे फिट कर देगी वो देख एक दो तीन चार पांच नहीं पचास लगा दूदा पचास पचास फिटके थारे पोस्टर हर गली हर चुराये पर दिखेगी तो सिर्पनोखी देवी दिखेगी लोग माथा उठा के थारा पोस्टर देखेंगे चचर बट्टी और कोई कमी हो तो बता दे मनने बना रामते रखेंगे इसकी कमी रहे गई है तब उता इसकी पहिना दे चड़ा दे अगर चाहे तो यह मुकतार भाई है हमारे इलाकी के बड़े नामचीन दादा है इनके आशिरबाद के बगर कोई मेर्टा से इलक्षन ना जीच सके यही क तेरे जाए आपने पावर पह, चले काम कर, तु भी निर्दले खड़े हो जा, मैं निर्दले खड़ी हो जाती हूँ, तेख तेखते हैं पब्लिक वोट किसको देती है तेरी पिस्तॉल को या मेरी ठुमको को अनो कि रहे शान्त हो जा मेरे घर में याके मननत हमकी देवे एक बात बूल नखी अपने जमेलेम नहीं पड़नो है मुक्तार के पास दीनानात के कई राच्छे पे हैं वो चाहबे भी तो भी मुक्तार से बगाबत नहीं कर सके हैं मन ने भी कुई कच्छी गोलिया नहीं खेली सब कुछ लुटा के खामोशी से को नहीं बैठू मैं तू होसला बड़ा, मैं सब को लपेट लूँगी अरे मुल्सिवत कहां से अलाम अलेकूम आओ, आओ, मेरे शेर, मेरे बबर शेर, मेरे सिपा सालार तेरे पास यहाने की सोच रहा था यह काईनी के लिए क्या में एलेक्शन ना लड़ाएं क्यासी बाते हो यार, बैटो अरे, जब से तूने फैसा किया लडने का अपोजिशन की फटके हाथ में आ गई है मेरता से लडना थोड़ा मुश्किल लग रहा है याने हमारा जीतना मुश्किल और तुमारी वभाई नचनिया उसका आसान लग रहा है देखो भाई, तुम्हे उसके गोद में बैटना है तो पेशक बैठो उसके घागरे से सिर्फ फूल छड़ेंगे, वोट नहीं हमने मन बना लिया है क्या मेरता से लड़ेंगे बस अरे कहां जा रहा है? अरे नाराज के मोझे हो? है? रहा ला भई, चाय ले क्या? अरे भाईया, जो तुम कहोगे, जहां से कहोगे, वहां से लड़ो यार मुकतार क्या बात करते हो? अरे कहा है तु बना रहा है? अरे तु रोज सुबे सुबे गाय बुजावे, बैंक में बिसा जमा कराना है नहीं जो कुम, अनोखी देवी का फुभून है अभे अनोखी देवी के? तुरे को बोलाना? उसको बोल घर नहीं है, फोन घर पर शोड़के वो देख तेरी से ठानी आ गई मेरी अरे मेरी तेरी एकी बाताजा ठंडा कर उसको जल्दी जा हाँ हाँ, गुप्ता जी यह के खेल खेलरे हो मेरे साथ? चल अंदर बैटकर बात करता है जो बात होगी इधर ही होगी अरे भाई, अंदर की बात बाहर नहीं की जाते चल अंदर चलते है गुप्ता जी मेरी बात पर विचार करना हो इसी में हम दोनों का फायदा है सोचूंगा नहीं, आराम से एकदम चांत होजा कोई रास्ता निखालूंगा, यह मेरा वादा है वादा? वादा निभाने का सिस्टम तो तुम लोग की बाड़ी में है नी तू बलाता है उसको या मैं बाहर जाओ लगता है गोड़ी बिदग गई अरे सेठानी, क्यों नाराज हो रही है अरे एकी सीट थोड़ी है 200 सीटे हैं पूरे प्रदेश में मेरता नहीं तो कहीं और से खड़ा कर दूगा और नहीं तो मैं अपनी सीट छोड़ दूगा तुखड़ी हो जाना में बैठ जाओंगा बैस अरे बंद कर अपना ड्रामा अनोखी घागरा उतार ना जानती है तो धोती उतरवाना भी जानती है कहा था आपसे ये खेल मत खेलिए मत पढ़िये घागरे के चक्कर में अरे घागरे की कीमट चुकाई ये मैंने धन, दौलत, पैसा, गाड़ी, बंगला जमीन से उठा के आसमान पे बिठा दिया इसको से जानी बना दिया और कुछ चाहिए तो बीस-पचास लाक और ले ले दीना नाथ का दिल बहुत बड़ा है ए, पीस से करो, मत दिखा मनने अनोखी अपना घागरा जटकेगी न, तो तेरे जैसे चालिस निकलेंगे तो मान सबाल के बात कर अरे, क्या तू है, तैने खुद अपने किसमत के ताले की चाबी मनने दे दी हाग में निकल बात निकल बात अपने हाथ से बना के खिलाऊंगी शांत हो जाए उन खिलाएगी मुझे सब खाप भी के डगार भी निमार रही अब शांत हो जाए यार छोड़ यार क्या बदमर्वाद देगी मारे क्यू बढ़ग रही है कुछ तेरा ही कराधरा क्या कराधरा यह दिनानात के गुणगाय थे तंदे मिलवाय था यह है वह है ऐसे है वैसे है लेले मजे अब मनने जो कुछ भी किया थारे भले के लिए किया भले के ले किया जो पूछना देल बाबु छ पूछ अम्वेले की टिकेट मिलेगी लाल पत्ती लगेगी चीफ मनिस्टर बनेगी कहादा के नहीं दयाल बाबु ने बोला था नमारे को जो भी बात करनी है दयाल बाबु सिकर उन्ही ने सपने दिखाए था दयाल बाबु आगए दयाल बाबु आगए कहा हुकम आपने जान आपद पसादी हमारी थारा गुस्सा वाजे बहनों की एक बात कान खोल के सुन लेो अगर मेरे साथ किसीने चीटिंग की किसे धोका किया और मन्ने अगर उमेड़ता किसी ना मिली तो मैं कुछ ऐसा कर दूँगी कि थाम सोच भी नी सकते तुम मुझसे नाराज क्यों हो रही है यह तो सिरफ ट्रेलर है ट्रेलर फेलाम तो पूरी बागी छहें क्या हुआ ओना क्या था सीडी बना ली उसने मोबाईल से आपकी आपकी सारी हरकते हैं सारे आसन विस्तर पर अपनी आखों से देख के आ रहा हूं मैं जनकुंडली विगाड़ देगी वो सीडी आपकी सारी राजनीती चौपट हो जाएगी पूरा प्रदेश तूखेगा आप पर एक घर में निंदा होगी और दिन के उजाले में तो छोड़ी आप रात के अंदेरे में भी अपनी शकल नहीं दिखा पाईगे आप और जिस पार्टी की सेवागी न आपने जिन्दा बाद जिन्दा बाद दो मिनिट मोँ वो पार्टी निकाल के फेक देगी आपको हाँ थी बुड़े के कोई अकल आई? अरे उसने समझाओ नहीं तो मैं उसका बैंड बजा दूग अरे बहुत पच्ताव आए उनको बात कर लो बहुत बड़ी भूलो गई हमसे मैडम माफी मागने के लिए हम आप किहां आए या बाफ करने के लिए आप हमारे यहां पदारेंगी हेलो काट दिया काट दिया गणिमत है फोनी काटा है अभे तु बड़बड बंद करेगा के नहीं अरे मेडम अनोखी देवी जी को प्रेम प्रकास गुपता का साधर प्रनाम अरे गुपता जी क्यो शर्मिंदा कर रहे हैं मुझे आप उम्र में मुझसे कितने बड़े हैं मेरा प्रनाम स्विकार कीजी मैडम आपका क्या मुकावला है आपके जैसा तो कोई है नहीं आज तक द्यावर के लोग भूले नहीं आपके अरे दिनानाज जी कैसे हो अरे ये माकडी यह क्या कर रही है अनोखी सीम के पास गई है सीम ने अनोखी देवी को अपने पास बुलाय था मेरी एक सलाह है तू बंद कमरे में अनोखी देवी के पाओं पकड़के माफी मांग ले अरे बगवास बंद कर मैं उस माकडी से माफी मांगूंगा पर मैं मर भी जाओं तो भी उससे माफी नहीं मांगूंगा मैं मर भी जाओं पर माफी न मांगूं दिनानाज का फोन है बात कर, गबराती काय कोई. हेलो. हेलो. से मिलने गई थी? हाँ गई थी. किस लिए? कामज़े गई थी, चाय पीने थोड़ी गई थी. देख रोकी, तु जिस रास्ते पर चल रही है ना? तो ठीक नहीं है, बहुत पच्टाएगी तू. धमकी देवे मने? अरे धमका नहीं रहा हूँ, समझा रहा हूँ. क्या हो गया तुझे? लोगों के बहकावे में आकर कोई गलत कदम मत उठा लेना. समझी? चल, गुसा थूख दे, आजाई दर. बहुत छट पटा रहा है. हेलो? अरे अनोखी देवी के नाम का सिक्का पूरे राजिस्तान में कहीं पर भी पेगदो लाखों लाख पबलिक खड़ी हो जाएगी कदमों में इसके. इसलिए कल ही मैंने फैसला कर लिया है कि इस प्रदेश का मुक्यमंत्री दीनानात नहीं दीन दयाल होगा. और ये ओरत जिसको एक टिकिट के लिए माना कर रहा है. इस प्रदेश की ओगी, डिपटीCm, आप मुक्यमंत्री. कि अखेट मांगने के लिए बनिये तू अरे और टिकेट मांगने के लिए टिकेट बातंनेके लिए राज की थारिक में पैसा सबसे बड़ी ताकर और उसकी तिजोरी की चाबीज के पास है अब यह समझदारीश रहे दीनानाथ के पास टिकिट की जगे 50 करोड रुपे मांग ले अस के देगा नेता जी 50 करोड नहीं हम लोग छोटे लोग है एक दो करोड एक दो करोड से भी काम चल जावे बनाराम अपने कद के हिसाब से नहीं कलेज इस विधायक जब आपस में मिल जाएंगे तो होगा राजिस्थान में तमाशा आये अनोकी देवी जी आये बहुत अनोका काम किया आपने इस तरह की सीडी कुद एक औरत तो नहीं बनवाती मर्ड जब हो जावे तो आरत कोई भी सीमा लांग सके है बहुत जल्दी रंग बदल लिया तुमने जब तुम बदल सको तो मैं भी बदल सकूँ मेड़ता की सीड मन्ने देकर ना मुक्तियार का लाउंज करवा दिया कि महारी को इज़त है कि नी पोस्टर छपा दिये सडका पे लगवा दिये तू समझे के अपने आपने तू है के के तू देखो बात समझने की कोशिश करो मुक्तियार मेरी मजबूरी है वो अनपड है जाहिल है मेरे बहुत सारे राजचिपे में उसके पास और तू चिंता क्यों कर रही है मुक्तियार को तो मैं यूस समझा क कोई और सीड देलवा दूँगा है तुला वो सीडी मुझे देदे वो अपोजिशन वालों के हाथ लग गई तो अंगामा हो जाएगा तेरी भी बंदामी होगी मेरी भी बंदामी होगी हाँ हो सीडी अगर जनता में पहुंच गई तो मशूर हो जाएगा तू बगएर मेहनत कर यह सीए मन जाएगा देख मेरे सबर का इंतहान मतले सीडी देदे इसी में तेरा फाइदा है ठीक है तू ले ले सीडी और देदे मने पचास करोड़ अरे पचास करोड़ अरे पचास करोड़ जितना तो वजन भी नहीं है तेरा है मनने ब्लाग मेल कर रही है सौधा, सौधा करूँ सौधा जब तुम सीम बनोगे तो पांच साथ हजार करोड तो कमाओगे न थारा भी धन्दा, मारा भी धन्दा अपनी इजद बचाने के लिए मैं तुम्हें करोड दो करोड दे सकता हूँ लूंगी तो पूरे पच्चास करोड तुम्हारी ये हरकत तुम्हें बहुत महेंगी पड़ेगी, याद रखना मैं भी तो यही कहूँ मैं जित पे अड़ गई ना तो थारा इंजाम भी बहुत बुरा होगा चैरांची मेरी तो राय है कि इस पूरे मामले को प्यार महबबत से सुल्टा लेना चाहिए, छुपचा अरे, इको जमीन में गड़वा दूँगा, उपर से हरी घास लगवा दूँगा दमकी देने से कुछ हासिल नहीं होगा मेरा हुकम बाद में चलता है, गोली पहले चल जाती है सब को जेल बिजवा दूँगा मेरा बगला, मेरी गाड़ी, सब चाहिए मुझे पचास करोड चाहिए पचास हजार की उकात नहीं है उसकी थारी एक ही प्राबलम है कि टाबर इतरहें जित पे अड़ जाती है तो छोड़ती नहीं है सुझ, दीनानाथ ने साफ कहतिया है कि वो हम लोगों को रोड पे ले आएगा सोच, अनोखी इस चक्कर में बतपड़ी इतना बड़ा सोचनी के उकात नहीं है अपनी पनाराम, खोड़ी जब रेस में दौड़ती है ना तो बीच रास्ते में नहीं रुकती मनजिल तक दौड़ती है जाहे फिर वो रेस जीते यहारे अनोखी अब मैदान में उतर चुगी है अब पिछे कोने हटू जहो का तेखा जालेगा हुकम बहुत जिदी थी, वो नहीं मानी तो चोड़ दिया उसको हुकम इसे जादा मनने नहीं मालूम अपना नहीं चाहते है हुकम अब सब कुछ बता दिया तो क्या बचाय शेपान को हुकम गड़ी खुड़ से ठीके जाओ इस पर नजह रखना इस पर नजह रखना I don't trust him completely जिसर यसर हलो मिष्रा जी नमस्कार मैं तीनानाद बोल रहा हूं हाँ तीनानाद जी बोलिए मिष्रा जी दिली में अपने होम मनिसर राजदीप सिंग जी हुमारे परम मित्र है और वो आपके भी मित्र है तो आप से मिलने की बड़ी प्रबल इच्छा हो रही आप हमारे आप बजारेंगे या हम आपकी हाँ हाजिर हो हम तो आपको बुलाई लेंगे फिलाल मैं आपके पास आता हूं बबो इच्छा देखो जैन साब इस बार आप खुल के हमारी मदद करो अगली बार खुल के हम आपकी मदद करेंगे हाँ हाँ हम आपके साथ है सर्कार अब कुम्स भीया और अफिसर मिश्ट साब आए अरे बुलाव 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 अच्छा जैन साब फिल मित्ते हैं नन्यवाग जी बचार कीजिए आप आए साथ थैंक्यो नमस्कार जी आए साथ आईए आईए बदारिये नमस्कार आईए बड़ी प्रसन्नता हुई आपकी आने पर राजदीप सिंग जी बड़ी तारीफ करते रहते हैं मेरा तो लंगोटिया यारे जी जी बताया था आपने अराम से बैठिये एक एक प्रणा चाय हो जाए जी मैं चाय नहीं बीदा घबराइए मत हम चाय में जहर नहीं मिलाएंगे हम पर तो जहर भी असर नहीं करता दी नानाजी अच्छा वो अनोकी देवी वाले केस का क्या हुआ कहां तक पहुंचा केस हम मुझरिम के बिल्कुल पास है सर अरे जर लिजे सर्ट को जब आप कहीं ये पकड़ लेंगे मिज़रा जी आप ट्रैक से नीचे उतरने की कोशिश कर रहे हैं अरे हम आपकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाह रहे हैं और आप दुश्मनी के बीज बो रहे हो देखिए चालीस दिन तो हो गया आपको इन्मेस्टिकेशन करते हुए और बीस दिन पचे हैं आपकी रेटायर्मेंट में कि इसका फैसला बीस दिन में तो क्या बीस सेकंड में हो जाता है फैसला हो गया है बस एक्जिक्यूट करना बागी है मिशा जी हम आपको एक सलाह देते हैं बीस दिन के बाद आपके बास ना तो लाल बत्ती वाली गाड़ी होगी ना पावर होगी आप सड़क पर गूमते हुए नजर आओगे आज जो दोस्ती बना लोगे वो ही काम आएगी, दुश्मनी नहीं कहा, छोड़िये इन बातों को चाहे नहीं पीते तो कोई बात नहीं है कि कब काफी हो जाए उधार रही काफी ज़रूर पियेंगे लिकिन मेरी ओफिस में, तुम इसकार बोलो दिननाथ अरे वो CBI अफसर मिश्रा है, हम सब का कभाड़ा कर देगा तोड़ा देते हैं मिश्रा जी को सराथ बंदे राती है जिन लोगों को सर उठा कर जीने की आदत होती है उनने कभी कोई भगवान के दरवार में साथ जुखा लेना चाहिए कितने पैसे मेरे था गोरी चलाने के लिए बदा तान सजारूरूरे साब 10,000 रुपए के लिए जान ले लेगा किसी की तू साब मार्केट में यही रेट चल रहा है मैं नहीं मारूंगा तो कोई और मार देगा तू कानून की मदद करेगा तो ही हम तेरी मदद करेंगे बाकी तेरी मर्जी ठीक है साब कुछ साब तुछ साब प्राप तुछ साब थाप の जाप तुछ four प्रूब लूहां संताओता। ऋुधा खीपो लुधां सेी लूशार कि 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 अच्छा हुआ तुम दोनों आगे हैं बहुत पड़ेशन कर रखाय तुम दोनों नहीं हमको देखो हमारे सबर कहमतान मतलों जाओ हमारे भाईयों को लिए तुम्हारे भाईयों के कहने से ही यहां पर आ गये हैं क्या है ना उनका मन नहीं लग रहा है हावालात में इसलिए तुमेले ने पहुंच गया तुम दो और बागी हमारी लंबी चोड़ी फाउच निर्बे सिंग जी जी निश्चे सिंग जी लंका को जलाने के लिए तो एक हनुमानी काफी तो हम तो दो हैं हाँ और बाहर दो सो और खड़े हैं ये भी तो बताओ निश्चे जी देखो मुख्तार मिया खुनखराबा करने में आपका कोई फाइदा नहीं है समझदारी इसी में है कि आप कानून के लड़ाए लड़ो हम आपको अनोखी देवी के मरडर केस में गरफतार करने आए हैं और गरफतार करके रहेंगे प्रीट से चले चला वरना रीट से ले जाना हमें आता है जी मैं तुमसे यह नहीं पूछूँगा कि तुम अनोखी देवी को जानते हो या नहीं क्योंकि मैं जानता हूं कि उसका कदल तुम्हारे हाथ हूंगा है मेरी दिल्चस्पी उन लोगों में है जिन्होंने तुम्हें इस काम के लिए उकसाया है मैं गुनाह और गुनाफगारों को चड़ से उकाड़ना चाहता हूं तुम्हारे पस दो रास्ते हैं कानून का साथ दोगे तो शायद हम तुम्हारी मदद कर सकते है लेकिन अगर अदालत गए तो इससे पहले की अदालत ये वैसा सुनाए कि मुक्तियार सिंग को अनुकी देवी के कतल के इल्जाम में सजाय मौत सुनाई जाती है ऐसा तुम्हारे हाथ में तुम्हां कहना चाहते हो या ना आट यह दुनों तुम्हारे ही भाई हैंना सब कुछ कंफेस कर लिया इनोंना पठान का बच्चा जंग लड़ने से पहरे यार गया यह हमारा भाई कैसे हो सकता है ले जाँ स्टेटमेंट दे दिया इनोंने के नोखी देवी को तुम नहीं मारा है गिरें मिड़ गई बात ही खतम हो गई जब तुमको सा मालूम है तो परेशान क्यों हो रहे हो हम फाइल बान करो ले चलो अदालत में यह हम बोलता है हम अदालत नहीं हम तो तुम्हें उपर ही पहुचाएंगे मुक्तियार सी हमारे साहब ने फैसला किया कि अब तुम लोगों का इंसाफ हम करेंगे अदालत नहीं रिटर्ण डिगेट साथ लेकर ही आया हम मुक्तियार जी जनाब तुम्हारा एक कमण खुसेड देंगे कहते हैं पहलवानों की मौट चूँ के हाथों होती है किसी भी मावुली आदमी से कहकर तुम्हें मरवा सकते हैं बहुत लोगे हमारे पास और कुछ अई सर अनोखी देवी का केस कहां तक पहुचा मनजिल के बहुत करीब हैं सर भादूर हुनारो थेंकियो सर जी नुस्ते तुमश्कार आएए आए जी मनोख सिंग जी आपसे बहुत मिलने की कोशिश की लेकिन पता चला कि आप बहर गया हों है जी मावसे मिलने गाउं चला गया था जी बैठे अनोकी देवी के केस को लेकर आपने सरकार की नाप में दम कर रखा है ये जानते हुए कि अनोकी देवी के केस को लेकर बड़े-बड़े गुंडों का और नेताओं का नाम उचाला जा रहा है तो उनके खिलाफ आवाज उठाने में आपको डर नहीं लगा देखिए मौत तो जब आनी है तो आएगी वैसे मौत बड़ी महरबान रही है मुझ पर कई दफा मेरे दर्वाजे पर आकर वापस लोट गई काफे दिल्चस आद्मी हैं आप आपके किसे सुनने को मिलते रहते हैं अब कर दो जा सकते हैं आपकी मदद के बगार में एक के सॉल भी कर सकता आप अब अगर तो बात बदेग मैं क्या कर सकता हूं अनो की देवी ने आपको मुक्तिया सिंग के वारे में जो फोन बर जानकारी दी थी मैं उसे सुनना चाहूं जूर्ण एक मिलीजे यह लिजे सुनिया थे यह लिजे सुनिया यह लिजे तो लगता है मुझे जान से मार ते गा अगर मुझे कुछ हो जाए तो वह सी ज़ग मुझे को डिर गार कर देिनः पुलिस को देते रहें पाश्या इसके यह एंगे यह तो किसीने उसके हाथ से फोन चींग लिया या गिच्देश फोन में कोई जिक्र है वो बातानि वाली थी कि वो सीडी क्या है है तो कहां है मगर अपके बास कोई एृड नही लीकिन अशी अनोखीदेवी का रेंक लोकर है जिसकी चाबी जीता के पास है शायद वो सीडी उस बैंक लोगर में षायब वो ता Kin大家 वेते भाल जीडी होगी वो सीडी मुझे जाहिए जीए जीके हाँ, मैं समझ गया, शाइड जाना उसे, डाल में, तो भी फर्माइब काभी पूरी नहीं है, अच्छा किया है, चिंता मार को, तुम जो कावगी ना, सब ले क्या हूँ, इक काम करते है, शाब तो पिच्छ देने चाने, और फोलो, इसकट वही पहन के आना, जो तुमें मैंन सब्सक्राइब करते हैं, तो बढ़े पर गिफ्ट देने, ठीक है, अरे, अरे, मैं से कह जाना यार, कि एक्स्ट्रक्लास है, वैसे भी तेरी ममी तर बहुत बोली है, ना, कुछ नहीं काईगी, अरे, अरे, फॉल लगो या, तो किसी तर्ना मुझे मरवा दोगी, क्या कर रह पिठा, मोनसाइकिल चलाते चलाते मोबाईल फोन पे बात कर रहे हो, तुद भी मरो, तूसरों को भी मुश्किल में डालो, तो साइड में खड़े हो, के, हराम से, है, जई साथ, भी। मैं साइट देरा हूँ, फोग दल्ट साले को आँ आने दो साइट अरी कितना खूल मेरा जल्दी जलो, बहुत गहरी चोट लगी है दो डॉक्टर साब पापा वह ठीक है, मैंने उन्हें नीन का अंजेक्शन दे दिया है वह सो रहे है, तुम भी घर जाकर सो जाओ नहीं मैं यही रोंगी पापा के पास देखो तुम सुभै से परेशान हो, हम लोग है ने यहां पर दिहां डखने लिए जाओ, सुभै आजाना निद आ रही है? नहीं साब अरे आखें तो बिलकु नहीं से बरी हुई है जाओ, जाओ, चीटे मार के आओ, चाय पीके आओ चाय पीके आओ, जाओ, जाओ जाओ, जाओ, जाओ Karan Singh टा आप कि हवस ने तुम्हें एक नीच और कमीना इंसान बना दिया है तुमने जु किया उसे कानूनी भाश्या में एटम टू मडर कहा जाता है और इसके लिए पुलिस डिपार्टमेंट तुम्हारा एंड काउंटर कर सकती थी मैंने भी कर दिया होता लेकिन मैं नहीं चाहता था कि कि तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारे नापाक बदन को तिरंगे जंडे में लपेटा जाता नहीं चाहता था कि तुम्हारे मरने पर पुलिस डिपार्टमेंट सरकारी शोक मनाता और तिरंगे जंडे को एक दिन के लिए शरम से जुका रहना पड़ता यह हमारे नैशनल इसका अपमान होता। देर भाए, इनकी वर्दी उतारो। कमान। एक जिन आएगा सर्थ, हम अपनी वर्दी खुद उतारें। या फेर, आपकी वर्दी उतरवाएंगे सर्थ. सुरी सर्थ, मैं नहीं कर पाऊंगा। मैं तीनानाथ बोल रहा हूं। मैंने आपके लिए दो लाक रुपे भिजवाये हैं आपके लाज के लिए। और चाहिए तो संकोच मत कीजिएगा। जखं भी देते हो और मरहम भी लगाते हो। यह प्रभू इच्छा है। ली जाहिए। आपके साहब के होर्डिंग लगाने की काम आएंगे। जीवाद यह फूल रख दो। जीवाद बनाराम ने बताया था कि उसने अनोखी देवी को तिलोरा के आस पास छोड़ा था। अर अनोखी का आखरी फोन भी तिलोरा के पास ही आया था। यह जीजी साहब पिंटू के आथ की गरम गरम मले मार के चाहे। एक बार पियोगे तो जुमतेरे जाओगे। अफीम तो नहीं मिला रखी नहीं है। अरे साहब अफीम कहां मिलोंगा। चल बैट। कोई ओरत थी है। साहब ओर मर्द तो रोजी आते हैं किस-किस का ध्यान रखें। कोई आन्होनी बात हुई हो दिमाग पे जोर लगा जारा। यह देख यह ओरत थी। कुछ याद आया कुछ एसी थी वो उसे कुछ गुंडे उठा के लेके गए थे। कौन लोग थे वो देखा था कभी पहले। पेचान पाओगे। साहब उनको तो नहीं पेचानता हूं उनके गाड़ी को पेचानता हूं। दिनानाथ जी के फार्माउस पे आती-जाती रेती गाड़ी। है कहाँ यह फार्माउस। हलो। हाँ सर्थ निर्भे सिंग निवेदन कर रहा हूं। यह हाईवेपे धाबा है। वहां से कुछ गुंडे उसे उठा कर ले गए थे। झाल जो वहा ह। झाल जो झाल रहरो कॉछ पर जाल घूर्जा यह रुआएवट यह मोबाल तौआनोटिका यूसदोता जाएवच एचा जाएच एचा इदर आ, खोदो इसको सिगरेट पियोगे? नहीं, आम सिगरेट नहीं पीते हैं मैं तो भूली गया आप सिगरेट नहीं, बीडी पिते हो यह लो, तुम्हारा इबराइन पिलाता हूँ बुरी बाद है बीडी पिना मगर इबराइन हमारे अलावा और भी बट पिते हैं इसी लकडी से जलाई थी ना बीडी यह बीडी के टुकड़े और यह लकडी हमें उसी जगे से मिले हैं जहां तुना अनोकी देवी को मार के जलाया था और सुन इन टुकड़ों और इस लकडी पे तेरी ही उंगलियों के निशान है अर भाई हमने लकडी गुसा के मारा के बीडी गुसा के मारा चलो मान लेते हैं कि इन पर हमारे उंगलियों के निशान है पर इससे आप कैसे साबित कर सकते हो कि अनोकी देवी अगर मार गई है तो हम नहीं मारा है हालो निर्भाय, I want to see you Yes, sir Come over Okay, sir हाँ, कुछ बताया उसने? No, sir बड़ा हाटकोर अनोकी देवी को मार कर चलाया गया है कहीं से तो लकडी लाए होंगे जड़ा पता को रो आस-पास कहीं लकडी की टाल है जी, sir इन में से कोई एक तरिक राज को लकडी लेने आया था कुछ यहां से देखो यह फीली तोड़ी वाले साफ और मुझे जगा कर ले गएते साफ और पूरी आठ मन लखड़या लेकर गएते अच्छा उन में से एक जणा दो गंटे बाद आया था साफ और मेरे मोबाई से बाद की अच्छा हाँ साब चलो, शुक्रिया लेखिन, sir, मेरा मोबाई अरे, चिंता मतरो लोटा देंगे ठीक है? साहब, मैं नतुराल भोलो एक खास खबर है कल सुबह मुख्तियार मिया को आधाराद ले जाएंगे जबर से बोलो देल बाबो हैं तरके देयर, आपक हैजह कोoundरं spice करोगी केंदो भाव, राज़, रहना बाया, राज़ भाव, रिपना भाव, रिधना भाव हैं डार जी, राजयस स्वी अनना भाव राज़ बसे क्यों है रिधना भाव रॉख मोसित वे पना भाव qu व्धना है सर दोटन की पूल ऐrit चर ज चर बात उजका पिखら ऑरकुट में पार पियू कर tôi, फिर अर झुट पयू कर अरोड़, और को बार दियू चोले सो त्यव फिर वार्ब है मुक्तियार को मारा नहीं है, मरवा दिया है, मुक्तियार को अपने बाप का बेटा तो था नहीं जो भाईचारा निभाता, अदालत में जाके कनफेस कर देता कि दीनानात के कहने पे मैंने अनो की देवी को मारा तो क्या होता रास्ते का रोडा ही अटा दिया मुक्तियार ने अनोकी देवी को मारा अब मुक्तियार ही नहीं रहा अनोकी मडर केस में दोस्तू दोस्ती निवाईये मैंने एक काम कर सेकेटरी के हाथ से दो करोड रुपे जबबर सिंग के घर पे बिचवा दे बोल उसको एशर्मा जी उकुम जला दो करोड करना जी उकुम अलो सर एक खास कपर है मुक्तियार सिंगे मडर के बारे में बता लाए कौन हो तुम वो छूड़िये सर दीनानाद और देयन ने मिलकर मुक्तियार को जबबर सिंग से मरवाया और बदले में दीनानाद का आदमी जबबर को दो करोड रुपे देने जा रहा है और जबबर सिंग मसुदा के फार्माउस में मिलेगा मेरी कपर बिलकुल पक्की है साल हलो कौन है रे तू दीनानाद जी का सेकेटरी हूँ दायाल बाबू ने दो करोड रुपे बजवाएं दायाल बाबू दो मेरी का सेकेटरी saturating है रे रेbayर प्क्षारे के क्षण क्षण आज दो में! मुक्तियार को किस ने मारा? कितनी बार पुछ जोगे आप और कितनी बार बै जवाब दूगा? बै याल वाओ के कहने पे मैंने ये मुक्तियार को फिर छुट बोल रहे हो तुम तीनानात का आदमी तुम्हारे घर पर आकर दो करोड रुपे दे कर गया तुमको मुक्तियार को लिए है? नोटों पे खिसी का, किसी का नाह Mीली कहो तैसाफ मैं के जआल को जानता हूँ कि किसी भी दिनानात को नहीं जानता हूँ मुझे माननेसे कुछ भी आदिमीं है सर मैं सच कहता हूँ द्रेयाल के कहने पी मैं मैं उससे मारा तुम Sir, वो सकता है के दयाल ने मरवाया हो लेकिन पैसे दिनानाथ के आदमी के हाथों भेज दिये हो? Sir, हो सकता है दयाल और दिनानाथ के बीच कोई अंधरूनी अंबन हो, Sir. इन पॉलिटिशन्स के बारे में कुछ अंदाजा नहीं लगा सकते है. मुझे तो लगता है उनकी राजनिती का ये महज एक प्यादा है. पस. अरे, मिश्रा जी, आप यहां? यहां से गुजर रहा था तो सोचा इस पावंतीरत परमाथा टिक लूँ और पाफों का प्राश्चित कर लूँ. आप और पाफ? जैसा आपका नाम है, मिश्रा जी, वैसा ही आपका चरित. आपसे पाप कभी हो यह नहीं सकता, बस. क्या है दयाल बाबु, अगर जाने अन जाने में, आप जैसे शरीफ आदमी का दिल दुखाया हो तो बुरा लगता है. इस लिए आवन ख़र रहे हैं आप? अपने पापों के प्राश्चित के लिए, आपकी तरह हैं? वहाँ, गलतियां और आपसे? जिन्दगी है, मिश्रा जी, कठेने, तास्ते बनाने के लिए हटाना पड़ता है, लोगों को ना चाहते हुआ भी. गलतियां होते हैं, तो प्राश्चित भी होते रहते हैं. अब जब आप यहां आई गए, तो अपने हाथ से दो बूंद घी की, अगनी में ड़ जाएं तो अगनी भी पवित्र हो जाएगे. पड़ी जी, मिश्रा जी की लंबी आयू के लिए प्रात्ना कीजिए, और जरूरत पड़े, तो हमारी उम्र भी लगा दीजिए. वा, यहां भी राजनीती खेल गए, उम्र लगाने की बात करें और वो भी जरूरत पड़ने पड़े. चलिए, आउती लग दी, मैं चलता हूँ. पड़ी जी, आप चालू रखें, मैं छोड़ कराएं, आई. मैं बोल नहीं सकता, मिश्राजी, कितनी प्रसनता हो रही हूँ. बगल में घर है, चाय पीके जाईए? नहीं, अभी तो लेट हो रहा हूँ. श्यामकु सीम साब किया मीटिंग है. वो अनोकी देवी की फाइल तजार किया उनको दिखानी है. अब यह गोरक धंदा तो लगाई रहेगा, मिश्राजी. देखे, कहा गया है, कि त्रेता में छास मिले और द्वापर में घी, कल्यूग में चाय मिले सो बना बना के पी, एक कप तो बनती है. यह किसने लिखा है? अच्छा है. कभी-कभी. वो, मेरी गाड़ी में खुद चला कर आया हूँ, तो इसलिए मैं… यह तो बहुत अच्छा है, मैं आपकी गाड़ी में चलता हूँ, मेरी जिंदगी की गाड़ी का स्टारिंग आपके हाथ में रहेगा, तो स्रक्षद गर पहुंच जाएंगे, आईए. अलो. साब, मैं नतुलाल बोल रहा हूँ. नतुलाल, क्या हूँ भई? साब, वो, वो सीविय के नए ओफिस है ना, उनने देहल बाभी को अरेश्ट कर लिया है, और ओफिस में ले आए. आठी, आउंगा भई? आपकी चालाकी की नहीं, समझदारी की दाथ दे रहा हूँ, जो आपने मुझे पब्लिकली अरेस्ट नहीं किया. अगर पब्लिकली अरेस्ट करते ना, तो बहुत खुन खराब होता. आपके साथ चाई पीने की बड़ी तमनना थी, मिश्रा जी. वहां नहीं तो यहां से ही, चाई तो बलाईए. एक कप चाई भेजो. जी सर. अनुकी देवी आपकी पार्टी की मेंबर थी. उसके गायब होने का आपको जरा भी अफसोस नहीं है. पूरी तागत जोग दिये साब उसको पता करने में. केश CBI के हाथ में जाए, इसमें मेरा याथ है. CM के उपर प्रेशर करके, आपको यहां कुर्सी पे मैंने ही बुलाए. बड़ी महरवानी के आपने मुझ पर. अब एक महरवानी और कर दीजे. बस इतना बता दीजे कि आनुक की देवी जिन्दा है, या मर गई. आपकी बलाई इसी में दयाल, बाभू. क्या आप मुझे सब कुछ साफ साफ बता दीजे. उसको जागे बोल अंदर? के जन्सेवा पार्टी के अध्यक्ष दिनानाथ जी आए है. जी सर्रकार, अभी बोलता हू. इसमे इतना कैसोचना? सर्चाय. इन दो? जी. सर्चाय, बाहर जन्सेवा पार्टी के अध्यक्ष दिनानाथ जी आए. उन्हें अंदर बेजू. बिठा उने. बिठा उने. बिठा उने. जी. अरे, बोला? जी, बोला. आपको बैठने के लिए का. तो बैठा ही तो हूँ. आधे गंटे से. जी. तुने बोला के जन्सेवा पार्टी के अध्यक्ष दिनानाथ जी आए. सेम टू सेम का सर की जन्सेवा पार्टी के अध्यक्ष आदर नी थी, बाहर पदा रहे है. पर उन पर कोई असर ही नहीं हुआ. अंदर मिटिंग चिल रही है. कौन बठा है अंदर प्राहिम निचर बठा है दयाल बाभू आये हैं तो और आपके लिए का है अगर बैठना है तो बैठे ने तो चले जाए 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 अच्छा आपके चाहला हूं अब आदे गंटे से बिठा के रखा हुआ है जन सेवा पार्टी के अध्यक्ष के लिए आपके पास 10 मिनट का समय नहीं है इंते बड़े अफसर हो गया हो तुम अरे तुम जैसे अफसरों का हम मुकदर रोज बनाते हैं रोज बिगाड़ते हैं बस इसके आगे और नहीं बोलेंगे आप क्या कर लोगे सरकारी ऑफिसर से बत्तमीजी करने के जुर्म में अभी के अभी हवाला आप में डाल देंगे रिलाक्स से बात कर लिए कि जाओ मिला दो इनको जी हुकुम चली चलो कि मिश्रा जी दीरानात को एरेस्ट करने से पहले एक बार फिर सोच लें देरानात की अपनी जाते के लोगों में बहुत पकड़ है उसकी एरेस्ट से प्रदेश में लॉय लॉडर प्राब्लम हो सकता है सर मेरे पस पूरे सबूत हैं अनोखी देवी को गायब करवाने से लेकर उसे मरवाने तक और मरवाने से लेकर उसके सारे सबूत मिटाने तक इस सब में जिनाना थुरदायल का ही हाथ है सर सर आप मुझ पर भरोसा करिए I'll take care of everything हलो कामा गणी हजूर लिचे मिस्रा जी आये अकेला आया नहीं अकेला नहीं पूरी पुलिस फोर्स लेकर आये ठीकाने दे अमस्कार मुझे देखकर ताजुभ रहा हुगा आपको कहना खाईए आईए आप दिखाईए शुक्रिया पुलिस का काफिला लेकर आये मुझे एरेस्ट करने आ वार्र्राइए मैं खुद ही वारेंट हूँ मुझे जब किसी को एरेस्ट करना होता है मैं वहीं पर वार्रण टीशू कर देता हूँ अनोकी देवे के के सारे सबूत आपके खिलाफ है फोन रख दीजे और खामोशी से मेरे साथ चली खामोशी कहां रह जाएगी बुचाल आजाएगा पूरे परदेश में बुचाल दिनानाथ को अरेश करना कोई मदाख है हाँ बोलो क्या आदेश है सर हमारे लिए नीचे रो मैं इसको लेकर आ रहा हूँ सथिप्रकाश मिश्रा ने आज अनोखी देवी केस में दीनानाथ और दयाल को अरेस्ट कर लिया है इन दोनों को कल अदालत में पेश किया जाएगा सथिप्रकाश मिश्रा सीबियाई अफिसर होने के साथ साथ एक बड़े लॉयर भी है इन्होंने अदालत से अनोखी देवी केस की पेरवी करने की इजासत ले ली है आज जोद्पूर शेहर में हल्की वारिश में हमारे वे गhandले जोडोड़ खोड़ो हमारे नीटें को बड़ो चलना चाहते हो, चलाओ, नहीं साब, क्या नाम है तुम्हारा, सत्या, जानते हो उसे, जानते हो, नहीं साब, नहीं, नहीं, आप जानते हो इसको, मिश्रा, पूरा प्रांत वेरा भगत है, अब जरूरी नहीं हर किसी का नाम जानू, सुना, तुम उसे नहीं जानते, वो तुमें नहीं जानता, लेकिन फिर भी तुम उसके लिए अपनी जान के आउती देना चाहते हो, यहीं इस देश की जनता की प्रॉब्लम है, एक मासूम जरूरी आपनी जान देने को तैयार होता है, लेकिन असाधी के बाद, आज तक किसी नहीं ने अपने एक आप माद्मी के लिए अपनी जान दिये, इस हीरो बनना चाहते हो, हाँ! चलो! मिलोड ये अनोकी देवी के केस के रिकॉर्ड्स है जिससे जाहिर होता है कि कैसे अनोकी देवी दिनानाजी की जिन्दगी में आई और कैसे दिनानाजी परिशान होकर उसे अपने रास्ते से अटाने की कोशिश में लगे रहे है अनोकी देवी एक नाचने गाने वली नर्त की थी एक फंक्शन में उसकी मुलाकाद दिनानाजी से हुई अनोकी दिवी के लटके जटकों ने दीनानाजी को उसका दिवाना बना दिया और उसको अपनी हवस का शिकार बनाने के लिए दीनानाजी ने उसे अलगलग बादे करने शुरू कर दिये यहां तक कि मेटा की MLA की सीट पी उसको आफर कर दी प्राबलम तब आई जब मुक्तियार सिंग ने भी मेटा से एलेक्शन लड़ने का फैसला कर लिया अब मुक्तियार सिंग और अनोकी देवी के बीच बन गए सेंड़िच तीनानाजी देल बाबु मैं सही कह रहा हूँ न ऐसे कुछ था मिलॉड, ना चाते हो भी देनानाजी को मेर्ता की एम एलेगी सीट मुक्तियार सिंग की जोली में डालनी पड़ी अनोकी देवी बड़ी शातियरो चला किसम की ओरत थी वो समझगी की मुक्तियार सिंग के पास देनानाजी के बहुत सारे राज हैं लेहाजा उसने भी अपने जड़े मस्बूत करने की कोशिश की, उसने दिनानाजी की खेलिवी रास लिला को एक सीडी में क्याप्चर किया, उस सीडी के जरीए वो दिनानाजी पर प्रश्र डालने लगी, देयाल बाबु ऐसा ही हुआ था ना, ब्लैक मेल तो करना शुरू कर ज़ाने की कोशिश कर रहे हैं, सब, सब मंघरंकाणिया इस अदालत में पेश की जा रही हैं कि दिनानाजी ऐसे थे, वैसे थे, माना दिनानाजी जैसे भी थे, लेकिन सबाल इस वात का है कि जिस अनोखी देवी की चार्ज में, दिनानाजी और डैाल बाबु को यहा पेश किया जा रहा है उनके खिलाफ कोई थो सबूत हो तो पेश करें बनाराम को अदालत में पेश करने की इजाज़त चाहता हूं सर मैं अनोखी देवी का सिकरेटरी हूँ और मुझसे बहुत बड़ा पाप हो गया है अनोखी देवी को मारने मैं थारी मदद करूँ ना ना ये काम मैं मरे ना करूँ मुक्तियार बायसाब ने तेरे लिए दसलाक रुपे बेचे हैं या थारी जिंदगी या थारी बैंड के बाद बना राम भूख को नी? मन नहीं हो रहा है तने के लागे है दिननाथ पिस्दा देगा अनोखी जो हम कर रहे है वो ठीक अने कर रहे है दिननाथ का जो मसला है उसको सल्टा देना चाहिए नहीं तो ये लोग हमें सल्टा देंगे समझ बात किसला मैं करूंगी, पीसा आपन पहले लेवांगे और सीडी उसने देवांगे दो दिन बाद, उस्ते पूछ लो सौदा मंजूर है तो ठीक है हलो, क्या जोजा तुमने? देखे नेता जी जो यह जो आप कर रहे हैं ठीक नहीं कर रहे हैं, सुण लीजिए, सुनिये, मैडम से बात हो गई है, पैसे कल लेंगे, त्रीडी दो दिन बात देवेंगे, यह आपको मंजूर हो तो बोलो मैं मैडम को लेकर आता हूँ, नहीं मैं मैं लाओ, मैं लाता हूँ, मैं लाओंगा, मैं लाओंगा, मैंने बहन की गवराड से अनोखी को मुक्तियार के हवाले कर दिया, हुजूर इन लोगों ने मेरी अनोखी देवी को मरवा दिया, किन लोगों ने मारा, इन लोगों ने, यह ने तुमने इन लोगों के हावाले वी उन उनुरू के देभी को है ना मोगतियार्थ शान के भाई प्कड़ के ले गया थे मिलोड एक Espion ज्टो यह हो पहलारी चालल से मुक्तियार सिंग ने करन शिंग को फोन किया और करन शिंग अपने फोन से तेनानाची को फोन किया यह फोन चार बज़ कर पंदरा मिनट पर हुआ था और बातचित करने की जो डिवरेशन थी वो पंदरा सेकंड की थी और पंदरा सेकंड में कोई भी इनसान कह सकता है काम हो गया यह उसकी रिपोर्ट थैंक्यू तुम जा सकते हुआ मेलोर्ड मुक्तियार सिंग मुझे फोन किया था और बताया था कि काम हो गया है और फ्र मैंने दीनानात को फोन करके बताया था कि काम हो गया है अनुक्य देवी को गायब करने में हम सब गुनागार हैं मैंने सरकारी वर्दी के साथ इंजस्टिस किया उसकी सज़ा मुझे मिल लेकिन अब एक्षिन सर पे है, अगर वो सीडी अपोजिशन के हाथ लग गई तो मैं बरबाद हो जाओंगा, किसी ना किसी तरह है मुझे वो सीडी चाहिए। एक सीडी लेकर क्या होगा, मास्ते तो उसके पास है, दस बीस कौपी और बना लेगी वो, मुक्तियार सिंग बिल्कु ठीक कहा है दिनानाद, इसलिए जो बात बिगड़ गई है, उसे बना नहीं चाहिए, एक काम करो, मेरता सीट से अनुखे दीवी का नाम अनांस करो, राज अब वही से खड़ा होगा, और तुम्हारा नाम अनुश तो कर दिया मेड़ता से भई, लिकिन अब इस चक्रवियू से निकालना, तेरा फर्ज बनता है ना, तेंचन लेने का, जग हम ना सुरोने से पछले उसका उपरेशन करने को हमको आता है, जग हमना सुरोने से पहले leps ब libro一直 में तोभू और रो-ज아री बरी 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 बसामा है कर दोड़ी हो जग हो जग हम ना नाम आरा या À वाह! आट आट त्थस्राइब वाह! वटखबान में शान कंजए टता गल झाल कर को चमया हेलो, हेलो, मैं नोखी बोल रही हूँ, लगता है मुक्तिया मुझे चाहन से मार देगा, अगर मुझे कुछ हो जाए तो वसीडी जग-जाहर कर देना, पुलीस को देतेना, और सुनो, हाँ! हेलो? छोरो! हुआ है लो के वालो? छोरो इंचे, पंचीा, फंचीा, से हैंचीा, वंचीा, पंची! अँठर सुर्पनी है फ्रोल पार श्राए पार बार सुर्पनी है ङुटत अजल प्राइब खार अजल जल अजल प्राइब यह अजल भुटत मुक्तियार सिंग ने अनुख्य देवे के हत्या की है मेलड नफरत हो गई मुझे अपने आप से कि मैंने असी गंदगी में हाथ डाल के अपने हाथ कंदे की है चलिए आपको एसास तो हुआ बारहाल आपके बताया अनुसार अनुकी देवी को मुक्तियार खान ने मारा है जे यूर अनुसार मैं भी यही मानता हूँ और सारे सबूतों को देखते हुए यह जाहिर होता है कि अनुकी देवी को मुक्तियार खान नहीं मारा है अब चूंकि मुक्तियार खान इस दुनिया में ही नहीं है इसलिए ये केसी बेबुनियाद हो जाता है लिहाजा मेरी अदाले से दर्खास्त है कि दिनानाज जी और दयाल बाबू को अनो की देवी के चार्ट से मुख्स किया जाए That's all you are The court is adjourned यहां मैं सीडी लेंगे पहुंच रहा हूं बसा जैराम जी की भाई जी जैराम जी की कौन से साप अरे सुनिये सुनिये मैं आपको छोड़तर कहीं नहीं जाने वाले का आपको अगर आपको मुझे घर से निकाला है तो बता देगा इद्छי जी दो इद्छाव ठांax इद्छाव से अवण इद्छाव प्रियुना गीतर गीतर जिन्दगी बाग दूसरों के आँखों से आसु पोष्टे रहे और अच आपकी आँखों में आसु गलती मेरी है बेठा मैं गुनेगार हूं तेरा नहीं पापा कुछ नहीं हुआ जो कुछ हुआ वो मुझे तोड़ने वाला नहीं है पर अगर आप ऐसे रोए तो मैं मर जाओंगे मैं मर जाओंगे पापा मैं मर जाओंगे आप ये नेतागिरी के चक्कर में मत पड़ो आप शरीफ आद्मी हो बाल बच्चे वाले हो है छोड़ो ये सब वो जाने वाली तो चली गई अब बाकी की चिंता करो तन्यवाद आपकी इस नसिएट को याद रखो हूँ इस केस में जिस सीडी का जिक्र है वो कहा है यूर अनर सीडी मेरे पास है एक नहीं दो सीडी है मेरे पास मेरी अदालत से विंती है कि इनस सरे आम न देख कर आप अपने चेम्बर्स में तश्रीफ ले जाएं प्लीज एकसेप्ट इट डिस्गस्टिंग ये है मेरे दुखों की दास्तान इस पर भी गोर फरमाए वेरी सैड कौन है ये मेरी बेटी है जजज साब समाज पानून और देश के प्रती जम्मेदारी निभाने का मेडल मुझे मिला और मेरे कारनामों की सजाए से पढ़िए ज़े धंकी दी गए थी कि अगर अनोखी देवी की सीडी को मैंने अदालत में पेश किया तो मेरी बेटी की ये सीडी पूरे देश में पहला दी जाएगी बाप होकर शायद मैं खामोश रहता लेकिन मेरी बहादूर बेटी ने मेरे आंसू पहुचे मुझे होसला दिया मेरी हम्मत बढ़ाए ज़साद मेरी बेटी तो एक मासूम बच्ची है आप बड़े बज़र्ग हैं आप भी बेटियों वाले हैं एक नहीं दो दो तीन तीन बेटिया हैं आपकी इस बार हम्मत से काम लीजे इस दफ़ा फैसला दिमाग से नहीं दिल से कीजे मैंने दोनों सीड़ी देखी है मुझे बड़ा अफसोस और शर्मिंदगी हो रही है लेकिन आज के वक्त में केवल सीड़ी के बेस पर कानूनी फैसला नहीं सुनाया जा सकता दोनों पक्षों की दलीले और पेश किये गए सबूतों को ध्यान में रखते हुए ये थाबित होता है कि मुझे नहीं अनोकी देवी का खून किया है और देयाल और देनानाथ इस मरडर में शामिल नहीं है इसलिए देयाल और देनानाथ की जमानत मनजूर की जाती है मुझे फसाने का पूरा बंदोबस किया था तुने वो तो जज मेरा दोस्ट था वना तुने तो कोई कसर नहीं चोड़ी थी देनानाथ तेरे लिए अगर मैं अपनी गर्दन भी कटवा दूना तब भी तु कहेगा कि गर्दन टेड़ी कटी है अनोखी देवी के मामले को लेकर तुने जो पार्टी की ऐसी तैसी करवाई है ना उसकी भरपाई बहुत मुश्किल है अभी भी कह रहा हूँ कि पार्टी के तरफ से मेरा नाम सी एम के नाम के लिए अनाउंस कर दे सब ठीक कर दूँगा कोई लालज नहीं मुझे सी एम मननेगा ना पहले था ना अभी है जब सब ठीक हो जाए कह देना रिदाइन कर दूँगा बन जाना सी एम अगर मुझे फसाकर तु चीब मनिस्टर की कुरसी हासिल करना चाहता है तो भूल जा मेरे हर कुना में शामिल है तु अनोखी देवी से लेकर मनोज सिंग की बेटी तक तु अनोखी देवी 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 जिजाबाद! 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 Your Honor, आपको हैरानी हो रही होगी मुझे कटगरे में खड़ा देखकर. मैंने हमेशा कानून और सिस्टम पर भरोसा रख रख रहा हूँ. जिन दो गुनेहगारों को जेल में बंद रहना चाहिए था, जिनें सजा देनी चाहिए थी, उन दोनों को आपने जमरत में. मार दिया मैंने उन दोनों. सचसाब, मैंने तो सिर्फ दो को मारा है. अगर यह हदसा आपकी बेटी के साथ हुआ होता, आप शायद 200 को मारते हैं. जो सजा सुनानी है सुना दीजिए, मैं तयार हूँ. यह सच है कि गलती हर इनसान से होती है. लेकिन किसी गलती का कोई प्राइश्चित नहीं होता, सिर्फ सजा तय होती है. इसलिए मैं आज और अभी अपने पत से स्टीफा देता हूँ. यह यह भाई रिजाए. कहीं चक्कू चला, कहीं खूली चली, कल बिगड़े लाणों की टोली चली. क्या मैं बताओं किस जानवजी है? हाई हाई जानवजी है, हाई हाई जानवजी है. मेरे घागरे के, मेरे घागरे के, मेरे घागरे के लिए घमासान मची है. मेरे घागरे के लिए घमासान मची है.